ओ मारा मिठोड़ा मेहमान भला आविया।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज के इस वीडियो में हम आपके लिए बहुत ही कमाल की इन्फॉर्मेशन लेके आए हैं। आपको बताते चलें, ललितपुर सिंगरौली नई रेल लाइन से प्रभावित छह जिलों में से कुछ में भूमि विस्थापितों को नौकरी देने की प्रक्रिया चल रही है। वहीं सिंगरौली व सीधी के प्रभावितों का नंबर आने से पहले रेलवे बोर्ड से ग्यारह नवंबर दो हज़ार उन्नीस का एक ऐसा आदेश जारी हुआ जिसमें इन जिलों के विस्थापितों की उम्मीदें मुरझा गई। इसके बाद यह माना जाने लगा कि ललितपुर से सिंगरौली पाँच सौ इकतालीस किलोमीटर लंबे इस रेल परियोजना के दो जिले यानी कि सीधी व सिंगरौली जिले के करीब पाँच हज़ार विस्थापितों को नौकरी नहीं मिलेगी। दरअसल वो आदेश जारी कर सरकार ने भूमि के बदले विस्थापितों को नौकरी देने की नीति वापस ली थी। इससे कई दशकों से चल रही इस परियोजना में भेदभाव की स्थिति बन रही थी। इसके बाद रेलवे के उच्च अधिकारियों के बीच विसंगति व मुकदमाबाजी से बचने के लिए परियोजना के सभी छह जिलों ललितपुर, खजुराहो, रीवा, सीधी, सतना और पन्ना के पात्र विस्थापितों को नौकरी देने को लेकर पत्राचार शुरू हुआ तो राजनीतिक स्तर पर भी कवायद ने जोर पकड़ा। यही वजह है कि अब इन दो जिलों के विस्थापितों को नौकरी मिलने की उम्मीद जगने की बात होने लगी है। रेलवे सूत्रों की माने तो केंद्र सरकार रेलवे बोर्ड के आदेश में संशोधन कर आगामी विधानसभा व लोकसभा चुनाव के पहले विस्थापितों को नौकरी के रूप में चुनावी गिफ्ट दे सकती है। रीवा से सिंगरौली तक रेल लाइन परियोजना से जुड़े रेलवे सूत्रों के अनुसार हाल फिलहाल विभाग में ऐसी अपुष्ट चर्चाएं चल रही हैं कि चुनाव से पहले पात्र किसानों को नौकरी दी जा सकती है। आपको बताते चलें कि परियोजना के बीच में नौकरी देने की नीति वापस लेने, कई अन्य जिलों के विस्थापितों को लाभ देने के चलते भेदभाव की स्थिति बन रही थी। जानकारी की माने तो यदि सीधी सिंगरौली के विस्थापितों को नौकरी देने की पहल न की गई तो भविष्य में रेलवे को कोर्ट के चक्कर काटने पड़ेंगे। इसकी पूरी संभावना है कि कोर्ट से विस्थापितों को राहत मिलेगी, क्योंकि मामला ललितपुर से सिंगरौली तक पूरी रेल लाइन का है। वहां कई जिलों में नौकरी देने की प्रक्रिया चल रही है, इसलिए रेलवे बोर्ड का आदेश कोर्ट में टिकेगा नहीं। आपको बताते चलें कि जानकारी के अनुसार ललितपुर सिंगरौली नई रेल लाइन परियोजना में लाभान्वित जिलों में सिंगरौली के सभी विस्थापितों व सीधी में कुछ को छोड़कर अन्य जिलों में ज्यादातरों को नौकरी देने की प्रक्रिया चल रही है। इसमें सिंगरौली के विस्थापितों में असंतोष की स्थिति बन रही थी। वहीं अन्य जिलों के छूटे हुए विस्थापित भी पश्चिम मध्य रेलवे के जबलपुर मुख्यालय में धरना प्रदर्शन कर चुके थे। ये सब को देखते हुए राजनीतिक स्तर पर भी नौकरी के लिए गंभीरता से प्रयास शुरू हुए। क्षेत्रीय सांसद आदरणीय रीति पाठक जी ने रेल मंत्रालय स्तर पर ये मुद्दा उठाना शुरू किया तो कई पत्र भी इस बारे में उनके द्वारा लिखे गए। इसके अलावा कई विस्थापितों ने भी विभिन्न स्तर पर आवेदन दिए।
आपको बताते चलें कि रेल परियोजना के तहत भू अर्जन से जुड़ी सभी प्रक्रिया पूरी कर ग्यारह नवंबर दो हज़ार उन्नीस तक अवार्ड पारित करने थे, मगर चुनाव के कारण तत्कालीन कलेक्टर के समय में भू अर्जन का अवार्ड पारित करने की प्रक्रिया जुलाई दो हज़ार बीस के बाद शुरू हुई। इसके पूर्व उन्होंने रीवा में परियोजना का कार्य देख रहे पश्चिम मध्य रेलवे के उप मुख्य अभियंता निर्माण से एक करारनामा निष्पादित किया, जिसमें कई बिंदुओं के साथ पात्र विस्थापितों को नौकरी देने का उल्लेख है। इस बीच रेलवे बोर्ड से यह आदेश जारी हुआ है कि ग्यारह नवंबर दो हज़ार उन्नीस तक पारित अवार्ड वालों को नौकरी दी जाएगी। साथ ही रेलवे भूमि के बदले विस्थापितों को नौकरी देने की नीति वापस लेता है। इन कारणों से सिंगरौली के विस्थापित नौकरी के लाभ से वंचित हो रहे हैं। आपको बताते चलें कि सीधी सिंगरौली सांसद आदरणीय श्रीमती रीति पाठक जी के द्वारा बताया गया कि रेल लाइन विस्थापितों को नौकरी को लेकर मैं कभी नाउम्मीद नहीं रही। रेलवे बोर्ड ने भले ही एक आदेश जारी कर एक अवापी के बाद पारित अवार्ड पर नौकरी न देने की बात कही है, मगर इसके बाद भी हमारी ओर से कोशिश जारी रही। इसके लिए चार बार पत्र लिखा तो मंत्रालय में जाकर भी बात रखी। बेरोजगारी तो है ही, ऐसे में यदि इस परियोजना के विस्थापितों को नौकरी की चर्चा चल रही है तो अच्छी बात है। अब ये चुनावी गिफ्ट के रूप में मिले या फिर किसी और रूप में मिले, क्षेत्र की जनता के हित का सवाल है। ऐसे में ये मुद्दा सरकार के समक्ष उठाना मेरा दायित्व है और नौकरी देने की प्रक्रिया शुरू होने तक मैं इसे निभाऊंगी, ऐसा कहना माननीय सांसद आदरणीय श्रीमती रीति पाठक जी का है। आपको बताते चलें कि ललितपुर सिंगरौली रेल परियोजना में माननीय सांसद रीति पाठक जी के द्वारा लगातार प्रयास किया जा रहा था, शुरू से प्रयास किया जा रहा था और अभी तक प्रयास किया जा रहा है कि पात्र किसानों को नौकरी दी जाए। ऐसे में हमारे विंध्य के जो जनप्रतिनिधि हैं, रीवा के माननीय आदरणीय सांसद जनार्दन मिश्रा जी, इनके द्वारा भी प्रयास किया गया। सतना सांसद गणेश सिंह जी, इनके द्वारा भी लगातार प्रयास किया जा रहा है और माननीय सीधी सिंगरौली सांसद रीति पाठक जी द्वारा भी प्रयास किया जा रहा है कि पात्र किसानों को नौकरी दी जा सके, ताकि सभी उलझने खत्म हो और जल्द से जल्द ललितपुर सिंगरौली नई रेल लाइन परियोजना बनके तैयार हो, ताकि विंध्यवासियों को ट्रेन की सुविधा मिल सके। तो फिलहाल उम्मीद जताई जा रही है कि पात्र किसानों को नौकरी देने की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। तो जुड़े रहिए तो जुड़े रहिएगा आप हमसे। जैसे ही ललितपुर सिंगरौली रेल परियोजना की किसी भी प्रकार की कोई भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आएगी, बैक टू बैक हमारे YouTube channel the railway Gyani पे आपको देखने को मिलेगी। बस आज के वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा वीडियो आपको कैसी लगी और क्या है आपका सुझाव। मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.